गुड मॉर्निंग दोस्तों। वर्ष 1999 से 2022 तक SSC CGL, CHSL, CPO, MTS परीक्षाओं में गुलाम वंश से पूछे गए एमसीक्यू ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हिंदी में लेकर आपके सामने हाजिर हैं। इनमें जितने भी प्रश्न आने वाले हैं वो सारे के सारे प्रश्न पिछले प्रतियोगिता परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं, तो इन्हें अच्छे तरीके से देखें। और इनका अगर आप पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप एवं टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और वीडियो पसंद आने पे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। चलिए फटाफट शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, दिल्ली सुल्तान का शासन कब प्रारंभ हुआ? ऑप्शन दिया हुआ है ए 1106 ईस्वी में, बी 1206 ईस्वी में, सी 1306 ईस्वी में या फिर डी 1406 ईस्वी में। और ये जो प्रश्न है SSC C H C H S L 2014 में पूछा जा चुका है, तो आप इसका कमेंट फटाक से कर दें और इसके बाद जब मैं आंसर बताऊंगा तो आप अपने प्रश्नों को उत्तर से मैच कर लेंगे और देखेंगे कि आपने कितना सही बनाया है और कितना आपका गलत हुआ, तो उस हिसाब से आपको अपनी तैयारी पता चल जाएगी। तो चलिए आगे चलते हैं, आंसर पता करते हैं। इसका आंसर है बी, मतलब 1206 ईस्वी में दिल्ली में सुल्तान का शासन प्रारंभ हुआ था। आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 12, कुतुबुद्दीन ऐबक ने कब तक दिल्ली पर शासन किया था? कब से कब तक दिल्ली पर शासन किया था? ऑप्शन दिया हुआ है ए 1236 से 1240, बी 1266 से 1287, सी 1206 से 1210 या फिर डी 1210 से 1236। और ये जो प्रश्न है SSC MTS 20/7/2022 की परीक्षा के शिफ्ट वन में ये प्रश्न पूछा गया था। और आप अगर इसका जवाब जान रहे हैं तो कमेंट फटाक से करें। और इसका सही उत्तर है option number C. Option number C मतलब कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1206 से 1210 तक दिल्ली पर शासन किया था। आशा है वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। अगला प्रश्न जो है वो दिल्ली सल्तनत का राज्यकाल कब समाप्त हुआ? वो अंतिम वर्ष पूछा गया है जब दिल्ली सल्तनत का कार्यकाल समाप्त हुआ था। और ये प्रश्न SSC CHSL 2014 में पूछा गया था। ऑप्शन इस प्रकार है, ए चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में, बी 1526 ईस्वी में, सी 1565 ईस्वी में या फिर डी 1600 ईस्वी में। जो भी उत्तर है आपका कमेंट करें और लास्ट में सारे उत्तरों को आप मैच कर लेंगे कि कितना प्रतिशत आपका सही हुआ। इसका सही जवाब है option number option number B, मतलब 1526 ईस्वी में दिल्ली सल्तनत का राज राज्यकाल समाप्त हुआ था। आगे चलिए, दिल्ली सल्तनत की राजकीय भाषा क्या थी? ऑप्शन दिया गया है ए उर्दू, बी अरबी, सी फारसी या फिर डी हिंदी। और ये प्रश्न SSC CGL 9/9/2016 शिफ्ट तीन में पूछा गया था। तो फटाफट कमेंट करते चलें साथ ही साथ।
इसमें जितने भी प्रश्न आ रहे हैं साथियों, सारे प्रश्न प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं, इसलिए आपको इसकी तैयारी करनी आवश्यक है क्योंकि ये अति महत्वपूर्ण प्रश्न है। इसका जो सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, दिल्ली सल्तनत की राजकीय भाषा फारसी थी। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसने कुतुब मीनार का निर्माण शुरू करवाया था? ऑप्शन है A Akbar, B Iltutmish, C Qutubuddin Aibak या फिर डी जहांगीर। और ये प्रश्न SSC CHSL नौ आठ दो हजार इक्कीस शिफ्ट टू में पूछा गया था। तो फटाक से कमेंट करें और इसका सही जवाब है option number C. Option number C मतलब कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार का निर्माण शुरू करवाया था। आप जानते हैं कि कुतुब मीनार का निर्माण शुरू करवाया था लेकिन पूरा नहीं कर पाया था। पूरा किसने किया था? तो इल्तुतमिश ने पूरा किया था कुतुबुद्दीन को, सॉरी कुतुब मीनार को। सोलह नंबर प्रश्न है, कुतुब मीनार का नाम सूफी संत डैश पर रखा गया था, मतलब उस संत का नाम बताना है जिसके ऊपर यह नाम रखा गया था। ऑप्शन है A Qutubuddin Aibak, B Alauddin Sabir Kaliyari, C Syed Waheed Ashraf या डी ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी। और ये प्रश्न SSC CGL सात छः दो हजार उन्नीस शिफ्ट तीन में पूछा गया था। तो चलिए देखते हैं ऑप्शन नंबर डी, इसका सही जवाब है ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पर कुतुब मीनार का नाम रखा गया था और ये ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी सूफी संत थे। सत्रह नंबर, शेख ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की दरगाह में स्थित है, मतलब वो जगह आपको बताना है जहां कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की दरगाह स्थित है। और ये प्रश्न SSC MTS दो आठ दो हजार उन्नीस शिफ्ट तीन में पूछा गया था। ऑप्शन इस प्रकार है, A Ajmer, B Delhi, C Ayodhya या डी आगरा। जो भी उत्तर है फटाक से कमेंट करें। और इसका सही जवाब है option number B. Option number B मतलब शेख ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की दरगाह दिल्ली में स्थित है। अगला प्रश्न है, किस शताब्दी में दिल्ली का कुतुब मीनार बनाया गया था? ऑप्शन है ए बारहवीं शताब्दी, बी तेरहवीं शताब्दी, सी चौदहवीं शताब्दी या डी ग्यारहवीं शताब्दी। और ये प्रश्न एसएससी सीपीओ पाँच सात दो हजार सत्रह शिफ्ट टू में पूछा गया था। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए बारहवीं शताब्दी में दिल्ली का कुतुब मीनार बनाया गया था। अगला प्रश्न है, दिल्ली स्थित कुतुब मीनार में कितनी मंजिल हैं? तो ऑप्शन दिया गया है ए छः, बी पाँच, सी सात या डी आठ। और ये प्रश्न SSC CHSL पाँच आठ दो हजार इक्कीस शिफ्ट तीन में पूछा गया था। जितने भी प्रश्न हैं साथियों, सारे के सारे प्रश्न प्रीवियस ईयर एग्जाम से लिए गए हैं, इसलिए ये अति महत्वपूर्ण है और आपको इसकी तैयारी जरूर करनी चाहिए। पीडीएफ चाहते हैं अगर आप इन वीडियो के तो हमारे टेलीग्राम एवं व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। कमेंट करते चलें, देखें इसका सही जवाब क्या है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, दिल्ली स्थित कुतुब मीनार में कुल पांच मंजिल है।
अगला प्रश्न, दिल्ली में स्थित कुतुब मीनार की ऊंचाई मीटर में लगभग कितनी है? और ऑप्शन है ए <coughs> सॉरी तिहत्तर मीटर, बी इकहत्तर मीटर, सी पचहत्तर मीटर या फिर डी सतहत्तर मीटर। और ये प्रश्न एसएससी सीपीओ ग्यारह ग्यारह दो हज़ार बाईस शिफ्ट वन में पूछा गया था। कमेंट करिए और फटाक से उसके बाद जब मैं जवाब बताता हूं तो आप इसका जवाब को मैच भी कर लीजिए। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, मतलब दिल्ली में स्थित कुतुब मीनार की ऊंचाई तिहत्तर मीटर है लगभग। अगला जो प्रश्न है वो इस प्रकार है, कुतुब मीनार में स्थित है, कुतुब मीनार कहाँ स्थित है मतलब प्रश्न है। ऑप्शन है ए दिल्ली में, बी गाजियाबाद में, सी नोएडा में या डी गुरुग्राम में। प्रश्न तो काफी हल्का है, लेकिन फिर भी ये प्रश्न SSC CHSL तेईस एक दो हजार सत्रह शिफ्ट तीन में पूछा गया था। तो इसका जवाब तो मुझे पता है कि सबको मालूम ही होगा, तो फटाक से कमेंट करें और आपके जवाब को आंसर भी मिलाएं। मतलब ये जो जवाब है ये दिल्ली में कुतुब मीनार स्थित है। अगला प्रश्न है, कुतुब मीनार किस प्रसिद्ध शासक ने पूरा किया था? तो जैसा मैंने आपको पहले वाले प्रश्न में बताया था कि कुतुब मीनार का निर्माण जो शुरू किया था वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था, लेकिन पूरा किसने किया? तो ऑप्शन दिया गया है बी इल्तुतमिश ने, सी फिरोज तुगलक ने या डी अलाउद्दीन खिलजी ने। एसएससी सीपीओ 2008 में यह प्रश्न पूछा गया है। कमेंट करिए, आपको अपने ज्ञान पर भरोसा होना चाहिए, कमेंट करते चलें। और इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी इल्तुतमिश ने कुतुब मीनार को पूरा किया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक कुतुब परिसर का भाग नहीं है? मतलब नीचे कुछ स्मारक का हिस्सा बताया गया है जो कि कुतुब मीनार का भाग नहीं है, तो उसमें आपको जवाब बताना है। ऑप्शन दिया गया है कुतुब मीनार, बी अलाई दरवाजा, सी कुतुब उल इस्लाम मस्जिद या डी बुलंद दरवाजा। और ये प्रश्न SSC CGL छह तीन दो हजार बीस शिफ्ट तीन में पूछा गया था। देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। तो इसका सही जवाब जो है ऑप्शन नंबर डी बुलंद दरवाजा कुतुब मीनार स्मारक कुतुब परिसर का हिस्सा नहीं है। अलाई दरवाजा किस विश्व विरासत स्थल में है? ऑप्शन है ए हुमायूं का मकबरा, बी महाबोधि मंदिर समूह, सी कुतुब मीनार या डी लाल किला परिसर। ये चारों जो है आपको जानकारी होनी चाहिए कि ये यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल में है, लेकिन प्रश्न है कि अलाई दरवाजा किस विरासत स्थल में है, इस चारों में से किसमें अलाई दरवाजा मौजूद है? और ऑप्शन आपने देख ही लिया। और ये प्रश्न SSC CHSL बीस एक दो हजार सत्रह शिफ्ट तीन में पूछा गया है। तो सही जवाब देखते हैं इसका क्या है। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी अलाई दरवाजा कुतुब मीनार विश्व विरासत स्थल में स्थित है।
अगला प्रश्न है, अलाई दरवाजा दिल्ली स्थित कुतुब उल इस्लाम मस्जिद के प्रांगण के लिए एक डैश है, मतलब क्या है वो बताना है। ऑप्शन है ए प्रवेश द्वार, बी मीनारेट, सी डोम या डी अर्क। और ये प्रश्न SSC MTS 14/10/2017 शिफ्ट 2 में पूछा गया था। इसका सही जवाब जो है वो है ऑप्शन नंबर ए, मतलब अलाई दरवाजा दिल्ली स्थित कुतुब उल इस्लाम मस्जिद के प्रांगण के लिए एक प्रवेश द्वार है। दोस्तों, आपने अंत तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अब एक फटाफट से लाइक, चैनल को सब्सक्राइब एवं बेल आइकन को जरूर दबा दें, जिससे कि आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाएं। धन्यवाद।